नमस्कार, मैं मुन्ना, आप सभी का Cook With Munna channel में बहुत बहुत मनपूर्वक स्वागत करता हूं। आज हम एकदम होटल या रेस्टोरेंट स्टाइल तरीके से paneer tikka masala की रेसिपी करने वाले हैं। बहुत ही सिंपल तरीके से वीडियो बनाने का प्रयास किया है, इसलिए आप यह वीडियो स्टार्टिंग से एंड तक बिल्कुल स्किप ना कीजिए। एक बार आपने ऐसे क्रीमी डिलीशियस वैसे टेस्टी पनीर टिक्का की रेसिपी अपने घर में ट्राई करके देखी तो आपकी तारीफ छोटों से बड़े तक सभी लोग करेंगे ही। चलो तो फिर ऐसे पनीर टिक्का बनाने की रेसिपी को स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले हम paneer tikka masala बनाने के लिए एक बाउल में पनीर को मैरिनेट करेंगे, इसलिए मैं एक बाउल में ऐड कर दे रहा हूँ एक कप इतनी फ्रेश दही। दही लेते समय हमें दही को फ्रेश लेना है, वो खट्टी होनी नहीं चाहिए। अभी हम यह दही बाउल में ऐड कर देंगे। वैसे आपको दही कैसे बनाते हैं मालूम नहीं होगा तो डिस्क्रिप्शन में लिंक दी है, आप वो लिंक देख के दही को बना सकते हैं। अभी हम दही में ऐड करेंगे कुछ मसाले। मसालों में हमें ऐड करना है एक चम्मच इतनी कश्मीरी लाल मिर्च पाउडर, आधा चम्मच इतनी हल्दी पाउडर, एक चम्मच इतना kitchen king masala. Kitchen king masala की जगह आप एक चम्मच इतना Garam Masala ऐड कर सकते हैं, बट यह हमारा रेसिपी का सीक्रेट इंग्रेडिएंट है। वैसे हमें एक चम्मच इतनी धनिया की पाउडर ऐड कर देनी है और आधा चम्मच इतना नमक। नमक आप अपने टेस्ट अकॉर्डिंग डाल सकते हैं। वैसे हमें इसमें ऐड करना है एक बड़ा प्याज जिसे हमने बड़े पीसेस में कट कर लिया हुआ, और हम उसी साथ ऐड करेंगे एक बड़ी शिमला मिर्च जिसे हमने बड़ों पीसेस में कट कर ली हुआ। अभी हम पनीर को मैरिनेट कर लिए, इसलिए मैंने इधर एक पाव इतनी पनीर ली है जिसे हमने बड़े पीसेस में रखा है। आप अपने अनुसार पनीर के पीसेस छोटे या बड़े रख सकते हैं। अभी इन पीसेस को हमें अच्छे से मसालों से कोट कर लेना है। यह देखिए फ्रेंड्स, आप देख सकते हैं पनीर के पीसेस को अच्छे से मैंने सभी मसालों से कोट कर लिया है। अभी हम इस बाउल को एक प्लेट से कवर करके पनीर को मैरिनेट होने के लिए 20 मिनट तक रखेंगे। यह देखिए फ्रेंड्स, पनीर को मैरिनेट होने के लिए रखा मुझे 20 मिनट हो गए हैं। अभी मैं प्लेट हटा दे रहा हूँ। यह देखिए हमारी पनीर अच्छे से मैरिनेट हो गई है। अभी हम इसे शैलो फ्राई करेंगे। अभी मैंने पनीर टिक्का को शैलो फ्राई करने के लिए लो फ्लेम के ऊपर एक नॉनस्टिक के तवे को रख दिया है। तवे में हमें तीन टेबलस्पून इतना ऑयल ऐड कर देना है। अगर आप डाइट को फॉलो करते हैं तो आप इधर दो टेबलस्पून या एक टेबलस्पून ऑयल भी ऐड कर सकते हैं। अभी इस ऑयल को हमें गर्म कर लेना है। एक मिनट बाद आप देख सकते हैं हमारा ऑयल अच्छे से गर्म हो गया है। अभी हम इसमें पनीर टिक्का के सभी पीसेस को ऐड कर देंगे। अगर फ्रेंड्स आप हमारा वीडियो इधर तक देख रहे हो, अभी तक आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया हो तो कर लीजिए और बाजू में बेल आइकन आएगा उसे प्रेस करना ना भूलिए। Now look at this, मैंने सभी पनीर के पीसेस फ्राई करने के लिए ऐड कर दिए हैं। अभी हमें लो फ्लेम के ऊपर पनीर के सभी पीसेस को तीन मिनट के लिए शैलो फ्राई कर लेना है। हमें इधर गैस की फ्लेम एकदम स्लो रखनी है, अदरवाइज हमारे पनीर के क्यूब्स जल सकते हैं। हमें गैस की फ्लेम इधर हाई और मीडियम बिल्कुल रखनी नहीं है। पनीर के क्यूब्स मुझे शैलो फ्राई करने के लिए रखकर तकरीबन तीन मिनट हो गए हैं। अभी मैं एक चम्मच के सहायता से सभी पीस आपको पलट के दिखाता हूँ। वाह, यह देखिए पनीर का टेक्सचर देख सकते हैं आप, लाइट ऐसा गोल्डन ब्राउन हो गया है। अभी मैं पनीर के सभी क्यूब्स को उल्टा कर दे रहा हूँ। यह देखिए फ्रेंड्स, आप देख सकते हैं मैंने सभी पनीर के क्यूब्स को पलट लिया है। अभी हम पनीर के क्यूब्स को नीचे से भी तीन मिनट के लिए लो फ्लेम के ऊपर शैलो फ्राई कर लेंगे।
पनीर के क्यूब्स मुझे शैलो फ्राई करने के लिए रखकर तकरीबन और तीन मिनट हो गए हैं। आप देख सकते हैं पनीर के क्यूब्स देखिए हमारे अच्छे से नीचे से भी गोल्डन ब्राउन हो गए हैं। ऐसे हमें पनीर के क्यूब दोनों साइड से तीन तीन मिनट के लिए फ्राई कर लेने हैं। अभी मैं अपने गैस की फ्लेम बंद कर दे रहा हूँ। आप अभी यह पनीर टिक्का ऐसे ही इंजॉय कर सकते हैं। मैं अभी paneer tikka masala के लिए ग्रेवी तैयार कर रहा हूँ। अभी मैंने ग्रेवी बनाने के लिए हाई फ्लेम के ऊपर एक पैन को गर्म होने के लिए रख दिया है। पैन में हमें तीन टेबलस्पून इतना ऑयल ऐड कर देना है। ऑयल की जगह आप इधर बटर का प्रयोग कर सकते हैं। अभी हमें इस ऑयल को अच्छे से गर्म कर लेना है। यह देखिए फ्रेंड्स, आप देख सकते हैं दो मिनट बाद हमारा ऑयल अच्छे से गर्म हो गया है। अभी हम इस गर्म ऑयल में दो मीडियम साइज़ के प्याज जिसे हमने बारीक काट लिया हुआ ऐड करेंगे। अभी हमें इस प्याज को अच्छे से भूनते हुए लाइट ऐसा गोल्डन ब्राउन कर लेना है। तकरीबन दो मिनट बाद आप देख सकते हैं प्याज हमारा अच्छे से लाइट ऐसा गोल्डन ब्राउन हो गया है। अभी हम अपने प्याज में ऐड करेंगे दो चम्मच इतनी अदरक लहसुन की पेस्ट और दो हरी मिर्च जिसे हमने लंबा काट लिया है वो। अभी हम इन दोनों चीज़ों को अच्छे से एक मिनट के लिए भून लेंगे जिससे इसका कच्चापन निकल जाएगा। तकरीबन एक मिनट के लिए मैंने अच्छे से अदरक लहसुन के पेस्ट को भून लिया है। अभी हम मसालों को ऐड करेंगे। उससे पहले हमें गैस की फ्लेम एकदम स्लो करनी है। अगर हमने हाई फ्लेम के ऊपर मसालों को डाला तो मसाले हमारे जल सकते हैं, इसलिए हमें लो फ्लेम के ऊपर सभी मसाले ऐड कर देने हैं। एक चम्मच इतनी लाल मिर्च पाउडर, मैंने इधर कश्मीरी लाल मिर्च पाउडर का प्रयोग किया है। पाव चम्मच इतनी हल्दी पाउडर, वन फोर्थ चम्मच वैसे हमें ऐड करना है। एक चम्मच इतनी धनिया पाउडर और एक चम्मच इतना kitchen King Masala. Kitchen King Masala आप जरूर डालिए, यह हमारे रेसिपी का मेन इंग्रेडिएंट है जिससे कि बहुत अच्छा स्वाद आता है। उसके साथ हम इसमें ऐड करेंगे एक चम्मच इतनी भुने हुए जीरे की पाउडर। अभी इन सभी मसालों को हम अच्छे से एक से दो मिनट के लिए लो फ्लेम के ऊपर भून लेंगे। मसाले मुझे भूनते हुए तकरीबन दो मिनट हो गए हैं। अभी हम अपने ग्रेवी में ऐड करेंगे दो मीडियम साइज के टमाटर की प्यूरी। अभी हमें इस प्यूरी को अच्छे से दो से तीन मिनट के लिए सभी मसालों के साथ हाई फ्लेम के ऊपर भून लेना है। यह देखिए टमाटर की प्यूरी भूनते हुए मुझे तकरीबन तीन मिनट हो गए हैं। आप ग्रेवी का टेक्सचर देख सकते हैं, बहुत ही मस्त ऐसा दिख रहा है। उसी साथ अभी इधर मैं एक बहुत ही महत्वपूर्ण आपको टिप देता हूँ। हम ग्रेवी को जितना अच्छे से इधर पकाएंगे हमारी ग्रेवी उतनी ही स्वादिष्ट बनेगी। अभी हमें ग्रेवी में ऐड कर देना है डेढ़ ग्लास इतना पानी, यह एक ग्लास और यह आधा ग्लास। टोटली हमने इधर डेढ़ ग्लास इतना पानी ऐड किया है। पानी की मात्रा अपने अकॉर्डिंग रख सकते हैं। अभी हम अपने ग्रेवी में ऐड करेंगे एक चम्मच इतना नमक, आप स्वादानुसार नमक डाल सकते हैं। अभी हम नमक को अच्छे से मिलाएंगे। अभी हम ग्रेवी को अच्छे से लिड से कवर करके पाँच मिनट के लिए कुक होने के लिए रख देंगे, जिससे कि इसमें अच्छे से बॉईल आ जाएगा। पाँच मिनट बाद आप देख सकते हैं हमारी ग्रेवी अच्छे से उबालने लगी है। अभी हम लिड को हटा लेंगे।
वाह, यह देखिए हमारे ग्रेवी में से बहुत ही मस्त ऐसा सुगंध आ रहा है। अभी हम इस ग्रेवी में अपने तैयार किया हुआ पनीर टिक्का ऐड कर देंगे। हमें सभी पीसेस को एकदम सावधानी से कढ़ाई में ऐड कर देना है। अगर आप हमारा वीडियो इधर तक देख रहे हो, अभी तक अपने हमारे चैनल सब्सक्राइब नहीं करो तो कर लीजिए। यह देखिए मैंने सभी पीसेस को ऐड कर लिया है। अभी इसे एक बार हम स्पैचुला से अच्छे से मिला लेंगे। यह देखिए स्पैचुला की सहायता से अच्छे से मैंने पनीर टिक्का को ग्रेवी में मिला लिया है। अभी हमें पैन को लिड से कवर करके ग्रेवी को हाई फ्लेम के ऊपर पाँच मिनट और कुक कर लेना है। Paneer tikka masala कुक होने के लिए रखकर और मुझे पाँच मिनट हो गए हैं। अभी हम लिड को हटा लेंगे और पनीर को चेक कर लेंगे। वाह, यह देखिए आप देख सकते हैं हमारे ग्रेवी ने सभी ऑयल को सेपरेट कर लिया है। इसका ही मतलब है कि हमारी सब्जी अच्छे से कुक हो गई है। अभी हम स्पैचुला के सहायता से सभी ग्रेवी को अच्छे से पनीर के साथ मिक्स आउट कर लेंगे। अभी हमारा paneer tikka masala ऑलमोस्ट रेडी हो गया है। अभी हम इसमें लास्ट सीक्रेट इंग्रेडिएंट ऐड करेंगे। मैं इसमें एक चम्मच इतनी कसूरी मेथी ऐसे हाथों में मसल के डाला हूँ, जिससे इसका स्वाद और भी बढ़ेगा। आप चाहे तो इधर धनिया भी ऐड कर सकते हैं। अभी हम कसूरी मेथी को अच्छे से अपनी ग्रेवी में मिक्स आउट कर लेंगे। अगर फ्रेंड्स आपको वीडियो पसंद आ रही होगी तो प्लीज़ मेरे वीडियो को एक लाइक करना ना भूलिए। यह देखिए आप देख सकते हैं कसूरी मेथी को मैंने अच्छे से अपने सब्जी में मिक्स आउट कर लिया है। अभी हम कसूरी मेथी को सिर्फ एक मिनट के लिए और कुक कर लेंगे। सब्जी मुझे कुक होने के लिए रखकर और एक मिनट हो गया है। यह देखिए हमारे ग्रेवी में कितना अच्छे तरीके से ऑयल को सेपरेट कर लिया है। अभी हम फिर से चम्मच के सहायता से ग्रेवी को मिक्स आउट कर लेंगे। आप वीडियो में देख सकते हैं मैंने ग्रेवी को थोड़ा इधर मीडियम रखा है। आप चाहे तो इसे सूखा भी कर सकते हैं, वैसे और पतला भी कर सकते हैं। एक बार मैं आपको चम्मच के सहायता से अपनी ग्रेवी की थिकनेस दिखा देता हूँ। यह देखिए मैंने इधर तक अपनी ग्रेवी की मीडियम टाइप कंसिस्टेंसी की थिकनेस रखी है। आप पतली या गाढ़ी रख सकते हैं। अभी हमारा paneer tikka masala रेडी हो गया है। अभी मैं गैस की फ्लेम बंद कर दे रहा हूँ। अभी मैं इस गर्मा गर्म paneer tikka masala को आपको सर्व करके दिखाता हूँ। सो यह देखिए फ्रेंड्स, होटल स्टाइल तरीके से किया हुआ paneer tikka masala सर्व किया है। कैसी लगी आपको यह रेसिपी मुझे कमेंट करके बताना ना भूलिए। वैसे रेसिपी अच्छी लगी हो तो ज़्यादा से ज़्यादा अपने फ्रेंड्स के पास शेयर कीजिए। उसी साथ फ्रेंड्स, अगर अभी तक आपने हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया हो तो कर लीजिए और साइड में जो बेल आइकन आएगा उसे प्रेस करना ना भूलिए। वैसे ही फ्रेंड्स, आप यह डिलीशियस रेसिपी अपने घर पे एक बार तो ट्राई करके देखिए। So thanks for watching, thank you.